रेवतड़ा में जनरल स्टोर के गोदाम में लगी आग, लाखों का सामान जलकर राख। दो टैंकरों की सहायता से ढाई घंटे में पाया आग पर काबू। सायला उपखंड के रेवतड़ा गांव में रविवार को सुबह करीब सात बजे जनरल स्टोर के गोदाम में शॉर्ट सर्किट से अचानक आग लग गई। गोदाम में धुआं उठता देख ग्रामीणों ने दुकान मालिक को सूचना दी। ग्रामीणों की सहायता से करीब ढाई घंटे की मशक्कत से आग पर काबू पाया गया। दुकान में रखा साढ़े छह लाख का माल जलकर राख हो गया।
रेवतड़ा निवासी दुकान मालिक दिलीप जैन ने बताया कि रेवतड़ा के चौड़िया चौक में उसकी दिलखुश किराना जनरल स्टोर की दुकान के ऊपर गोदाम बना हुआ है, जिसमें रविवार की सुबह करीब सात बजे शॉर्ट सर्किट के चलते अचानक आग लग गई। ग्रामीणों ने गोदाम से धुआं निकलता देखकर जानकारी दी। देखा तो गोदाम में रखा करीब साढ़े छह लाख रुपए का सामान जलकर राख हो गया। आग की लपटें देख आसपास से लोग घटनास्थल पर पहुंच गए। ग्रामीणों के सहयोग और दो टैंकरों से करीब ढाई घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। हालांकि तब तक सारा सामान जलकर राख हो गया था। दुकान मालिक दिलीप जैन ने बताया कि आग पर काबू पाने के लिए गांव के निजी टैंकरों का सहयोग लिया। जालोर से रेवतड़ा की दूरी करीब पचास किलोमीटर दूर होने के कारण अग्निशमन वाहन समय पर नहीं पहुंच पाता है। एक बार और सायला में अग्निशमन वाहन की कमी खिली है। आगे भी कई आगजनी की घटनाएं हुई, उसमें भी अग्निशमन वाहन जालोर से नहीं पहुंच पाया था। ऐसे में सारा सामान जलकर राख होने के बाद ही अग्निशमन वाहन पहुंच पाता है।
वो है वो भाई आई रात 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 आग।